क्या कह रहे थे?
मैं याद कर लेगी Dubey ji, I will memorize it. दोस्तों Vivo T three Ultra को हम कंपेयर करेंगे Vivo T three Pro smartphone के साथ में, और यहां पर हम बात करेंगे बैक कैमरा सेटअप की। तो दोनों फोन्स के बैक में हमें ड्यूल कैमरा का सेटअप दिया गया है और जो इनका कैमरा सेटअप है ना बिल्कुल सेम है, यानी कि जो मेन कैमरा है पचास मेगापिक्सल का, अल्ट्रा वाइड कैमरा है आठ मेगापिक्सल का। देखिए दोस्तों टी थ्री Pro का जो बैक कैमरा सेटअप है ना भाई, Vivo वालों ने काफी बढ़िया तरीके से ऑप्टिमाइज किया है, जो कि एकदम बढ़िया डिटेलिंग के साथ में फोटोज को कैप्चर कर लेता है। लेकिन भाई अगेन वही वाली बात दोस्तों, अगर दोनों में से किसी एक को चूज करना ना आपको एकदम बढ़िया फोटोज के हिसाब से, तब तो भाई आप यहाँ पर डेफिनेटली अल्ट्रा की तरफ ही जरूर से जाना, क्योंकि यार सबसे पहले आप अल्ट्रा फोन के कैमरा सैंपल देखिए कि यार इसके मेन कैमरा ने डिटेलिंग को कितनी बढ़िया तरीके से और नेचुरल तरीके से कैप्चर किया है। इवन छोटी सी छोटी डिटेलिंग को भी ना यार इतने इसने काफी बढ़िया तरीके से कैप्चर किया है और सही में यार मैं खुद भी काफी ज्यादा इंप्रेस हो गया टी थ्री ultra के कैमरा सेटअप से। और मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्डिंग हम दोनों फोन के बैक कैमरा से फोर के तक कर सकते हैं। साथ ही वीडियो स्टेबलाइजेशन के लिए यहाँ पर दोनों smartphones O I S plus E I S technology को भी सपोर्ट करते हैं। सेल्फी लवर्स की अगर हम बात करें तो भाई अल्ट्रा फोन के फ्रंट में पचास मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया, जिससे मैक्सिमम फोर के तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ टी थ्री Pro के फ्रंट में सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया, जिससे मैक्सिमम टेन एटी पिक्सल तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। देखिए यार दोस्तों टी थ्री Pro का फ्रंट कैमरा एकदम बढ़िया डिटेलिंग के साथ में आपकी फोटोज क्लिक कर देगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन इसका जो फ्रंट कैमरा से मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्डिंग है ना वो आपका दिल तोड़ देगी, क्योंकि सिर्फ टेन एटी पिक्सल है, फोर के का सपोर्ट हमें यहाँ पर भाई नहीं मिल रहा, ध्यान रखिएगा। तो इसलिए दोस्तों अगर आपको फ्रंट में फोर के का सपोर्ट चाहिए और साथ ही साथ सेल्फी फोटो बिल्कुल टॉप लेवल की क्लिक करने है ना भाई, डेफिनेटली टी थ्री ultra की तरफ ही अब जरूर से जाइए। और यहां पर हम बात करेंगे फोन की डिस्प्ले की, तो भाई दोनों फोन्स के अंदर हमें सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस की कर्व्ड एमोलेड वाली one twenty hertz refresh rate की डिस्प्ले दी गई है। दोस्तों यहाँ पर डिस्प्ले तो दोनों फोन्स के हमें एकदम बढ़िया मिल रही है, लेकिन रेजोल्यूशन वाइज अगर आपको और भी बढ़िया डिस्प्ले चाहिए तब आप यहाँ पर definitely Vivo T three Ultra की तरफ ही जरूर से जाइए, क्योंकि यहाँ पर आपको कंटेंट वॉचिंग का मजा बिल्कुल टॉप लेवल वाला मिलेगा। और ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो दोनों फोन्स यहाँ पर out of the box Android fourteen के साथ में आते हैं, जो कि फन टच फोर्टीन पर बेस्ड है। और अब बारी आती है भाई गेमर्स की, यानी कि फोन्स के चिपसेट की। तो टी थ्री ultra के अंदर हमें Dimensity ninety two hundred plus five G chipset दिया गया, जो कि फोर नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है। वहीं दूसरी तरफ टी थ्री Pro के अंदर हमें Snapdragon seven gen three five G chipset दिया गया, जो कि फोर नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है। भाई डे टू डे परफॉर्मेंस के मामले में तो यहाँ पर दोनों चिपसेट बढ़िया है, लेकिन गेमर्स के लिए कौन सा चिपसेट सबसे बढ़िया है देखिए मैं बताता हूं। स्नैपड्रैगन सेवन जेन थ्री है जो हमें Vivo T three Pro के अंदर मिल रहा है, बढ़िया वाली गेमिंग आपको करवा देगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन यार अगर आप बिल्कुल प्रो लेवल के गेमर है तब तो आप यहाँ पर डेफिनेटली भाई टी थ्री ultra की तरफ ही जरूर से जाइए, क्योंकि इसके अंदर हमें Dimensity ninety two hundred plus मिल रहा है, जो कि एकदम अल्टीमेट वाली गेमिंग आपको करवा देगा। और दोस्तों अगर आप इन दोनों फोन्स में से किसी वाले को बाय करना चाहते हैं तो लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहां से जाकर आप इन्हें बाय कर सकते हैं। और अगर हम बात करें बैटरी डिपार्टमेंट की, तो भाई दोनों फोन्स के अंदर हमें पांच हजार पांच सौ एम एच की भाई बड़ी बैटरी मिल रही है। एक से डेढ़ दिन का बैटरी बैकअप आपको दोनों फोन्स के साथ में काफी इजीली मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी।
और दोनों फोन यहाँ पर अस्सी वोल्ट की फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करते हैं। नेटवर्क कनेक्टिविटी के लिए दोनों phone truly five G connectivity के साथ में आते हैं। Three point five M M jack हमें दोनों फोन्स में किसी में भी नहीं दिया गया, लेकिन दोस्तों stereo speakers, under display fingerprint sensor और फेस अनलॉक हमें दोनों फोन्स के अंदर देखने को मिल जाता है। प्राइसिंग की अगर हम बात करें तो T three ultra smartphone के आठ प्लस एक सौ अट्ठाईस जीबी वेरिएंट की प्राइसिंग है इकतीस हजार रुपए। वहीं दूसरी तरफ T three Pro smartphone के आठ प्लस एक सौ अट्ठाईस जीबी वेरिएंट की प्राइसिंग है पच्चीस हजार रुपए। तो देखिए दोस्तों पच्चीस हजार के प्राइस पॉइंट पे T three Pro भाई डेफिनेटली एक बढ़िया डील है, आप इसे बाय कर सकते हो क्योंकि ये ओवरऑल फोन ना सारे सेगमेंट में display wise, camera wise, gaming wise सारी चीजों में एकदम बढ़िया, डेफिनेटली आप इसे बाय कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों सवाल आता है तो भाई गेमिंग वगैरह का, अगर आपको गेमिंग और भी बढ़िया चाहिए, डिस्प्ले भी बिल्कुल टॉप की चाहिए, साथ ही साथ यार कैमरा एकदम ऑप्टिमाइज चाहिए, तब आप यहां पर डेफिनेटली T three Ultra की तरफ ही जरूर से जाइए।